तो दोस्तो अब medical store और फार्मसिस्ट के license को आधार कार्ट से link कराये जा रहा है और इस सारी जानकारी online दर्ज होगी कोई भी मरीज अस्पताल से दबा स्टोर से दूरी इस्थान कौन सा फार्मसिस्ट है और इसका मोबाईल नंबर क्या है ये सब कुछ वो देश में कहीं भी बेट कर जान सकेंगे साथ ही लाइसेंस आधार कार्ट से लिंक होने से एक फार्मसिस्ट के नाम से एक ही मेडिकल स्टोर का रेजिस्ट्रेशन हो सकेगा मेडिकल स्टोर, थोक कारोबार, ब्लेट बेंक और दवा में निर्माता कंपनी के लाइसेंस का ओनलाइन ब्योरा दर्ज किया जाएगा ओशिधी नियंत्रन अधिकारियों ने बताया कि करीब अठारा सो लाइसेंसों को आधार कार्ट से जोड़ा जाएगा और इस नई व्यवस्था से कई तरह के फ्रॉड रुख जाएंगे फार्मसिस्ट किराय पर लाइसेंस देकर खुद नोकरी नहीं कर पाएंगे और दस्ता बेज यानि की डॉक्यूमेंट्स ऑनलाइन होने से फार्मसिस्ट के नाम सामने आ सकते हैं और फार्मसिस्ट द्वारा नियमों को दरकिनार करके दो जगह से आए अरजित किये जाने का खुलासा हो सकेगा हम आपको बता दे कि फार्मसिस्टों के जो लाइसेंस है उसको आधार कार्ट से लिंक किया जा रहा है और इसके लिए पूरी प्रिक्रिया शुरू कर दी गई है इसके तहट लाइसेंस के साथ ही जो भी नए लाइसेंस है उनके साथ ही जो पुराने जिनके पास लाइसेंस है उनको ओशती विभाग के जो पोर्टल है यानि की FSGA के पोर्टल पर ऑनलाइन डॉक्युमेंट अप्लोड करना होगा अगर डॉक्युमेंट अप्लोड नहीं करते हैं तो लाइसेंस रद कर दिया जाएगा इस नई व्यवस्ता में आधार काट से लिंक होने से एक फार्मसिस्ट के नाम से एक ही मेडिकल स्टोर का रजिस्टेशन हो सकेगा इसमें मेडिकल स्टोर थोक कारोबारी बलड बेंक और दवा निर्माता कंपनी के लाइसेंस का ओनलाइन ब्योरा दर्ज किया जाएगा इसके लिए प्रोप्राइटर और पार्टनर का आधार काट एंड फोटो फार्मसिस्ट का रजिस्टेशन लाइसेंस और जो नवीनी करण है उसकी रसीद आधार काट और फोटो शक्षम व् दोकिमेंट से उनको ओनलाइन अपलोड करना होगा इसके अलाबा मोबाइल नंबर भी वहाँ पर देना होगा दोस्तों ये सारी कबायत क्यों की जा रही हैं क्योंकि जिले में कई फार्मसिस्टों ने अपने लाइसेंस किराय पर दे रखे हैं और खुद एमार की नोगरी क दोकिमेंट्स ओनलाइन होने से फार्मसिस्टों के नाम सामने आ सकते हैं ऐसे में इन लोगों को अपने लाइसेंस जिस मेडिकल इस्टोर को इनों दे रखे हैं वहां से वापस लेने होंगे वहीं जो भी फार्मसिस्ट नियमों को दरकिनार करके दो जगा से इंकम कर रहे उनका भी खुलासा हो सकेगा पहले एक ही फार्मसिस्ट के रेजिस्टेशन पर बहुत सारे मेडिकल चलते थे जबकि नियम है कि जिस फार्मसिस्ट का रेजिस्टेशन लगा है वह उसी की देखरेक में चलना चाहिए लेकिन किसी भी स्टोर में किसी भी मेडिकल स्टोर में फ face dup.gov.in पर online आवेदन करना होगा इसमें medical store संचालक और फार्मसिस्ट को अपना आधार नमबर दर्ज कराना होगा आधार नमबर जिस mobile से लिंक होगा उसी पर OTP आएगा तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो उमीद करते हैं कि हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर अभी तक आपने हमारे इस चेनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे इस चेनल को जरूर सब्सक्राइब करें और वेल आइकन जरूर दबाएं इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें कमेंट करके हमें जरूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा मिलते हैं अगले वीडियो में नमस्कार